नमस्कार दोस्ते बार फिर स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल में दोस्तों अभी हमें ये बेगू सराय में बेगू सराय के ये विश्णू पिक्चर पेलेस है उसके सामने ही ये बंगाली होटल है यहां पे जो है मीट चावल और मुर्गा चावल खिलाया जाता है म हम चैकन बार में काफी अच्छा मिला है और बहुत ही मिलूब को बटहले हैं कि काफी रखा हुआ है और इसका खुस्भू चाफी अच्छा रहा है तो इसके बगल में आपको निकेस देखने होखने को मिल जाएगा इससे चिकन खतम हो गया यह देखे ते जबन दयते हैं और इधर आपको उसमें अन्डा कड़ी देखने को मिल जाता है और जबते हैं इसे इनका चिक हो गया था तो ये चिकन भीन डिक डिन कटन में कितने बार बना रेखने हैं तीजें टीने ₩ प्रक्राइब दो किलो के आसपास भी बना यह लिए यानि कि मतन भी आपका लगभग खताम होने वाला है उसके बाद फिर फिर मतन बनाई गांगा मतन ऑगा रिया तो रेट क्या होता है आपका मतन करेठ आप यह प्लेट 80 रुपिया चावल मतन चावल 8 रुपिया और चिकन तो पूल प्लेट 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 जा रहा है मसाला का अच्छा है उसे काफी बढ़िया रहा है क्या क्या डाले इसमें उतनी घंदी मिर्ची धनिया और जो भी इसका मसाला होता है जो भी बनाने में मसाला लगता है सारा डाल पर यहां पर यहां पर यहीं दो महिना तो इसे यहां पर देखिए चाबल का क्वाल्टिक काफी बढ़िया है क्या 24-25 और कुछ बोल लेते हुआ यहकर फिर दुकान खुला था लेकिन फिर से स्टार्ट ultimate और यह कूंसा मसाला डाले इसमें लेकिन अब यह डालने के बाद कलर आया क्या थ्था तीखा होगा तीखा नहीं होता है लगबग 10-15 मिनाट से इसको भूझ रहे हैं और कितना देर भूझ यह पांसे शाट मिनाट वड़ जब तक अच्छे से पके गाने तब तक नहीं को पाणी डालने अब हो गया है है यहां पर यहां थेलं डाला प्रते बाहुत कम Yeti बहुत यह रही होता है यहां तो यहां पर नहीं लगए आफिक है त depend नालेता के बात जालते हैं जब पक जाता है तो प्सके बाद प्रता है उसके पानी जब अच्छे से उसको फड़ाय कर लेते हैं तो यह देखे यहां का यह चिकन अब बन के रेडी हो गया है बनने के बाद इसका कलर काफी अच्छा आ गया उपर में रोगन जो होता है वह आ गया ज्यादा तेल नहीं किये हैं खाने में अच्छा रहेगा और चिकन का पीश का बात करें तो पीश भी देखे काफी बराबरा है तो इतना बराबरा पीश आपको साच रुपया में दो पि आप लोकल ने क्या लोकल ड्यूटी करते हैं जब चिकन खाने का मन होता है तो आप तो आट तरस दिन में होंगे खाने के लिए नहीं तीन-चार दिन हो आए चुट्टी ताना घर गर गए जब चावल तो यहां का चिकन बहुत प्रमस है क्या है काफी टाइम से खाते हैं क् बहुत अच्छा रहता है तो चकल अब हम अपने लिए लगवाते हैं यह आगया चाल एक ब्लेट में इतना सारे । नहीए जाता है और उसके बाद चिकन का सुगन कापी अच्छा आ रहा है तो यह डेख 가운데 मेरे लिए ब्लेटिए। यह लेग पीड फिट लेग और लेग फिस्ट इह अंगया दोनों कि अगरा है तो यह देखिए मेरे लिए यहां पर फेलेट लग गया है और बराबरा पीश है यह लेग पर और सकेंड लेग लिए देखने में काफी बढ़ियां लग रहा है तो क्या करेंगे हम सबसे पहले सारा चिकन को इसमें डाल लेते हैं इसके बाद खाएंगे तो यह गर्ण लग तो लेंगे हम थोड़ा सा यह ग्रेवी ओंध काफी बढ़ियां सुगंद आ रहा ह इसे चिकन का सुगन जैसा होना चाहिए खुसबू उसा इसमें है काफी बरियां यह आ गया और मसाला भी कोई खास नहीं किया गया है लेकिन फिर भी इतना ज्यादा यह खुसबू आ रहा है तो लेंगे इसको गरेवी थोड़ा सा चावल काफी बरियां लग रहा है यह गरेवी खाने में इसका खुसबू है इसका टेस्ट भी है उसे पानी आ रहा है देखिए तो हम क्या करेंगे थोड़ा साथ पीछ भी टेस्ट करेंगे और खाएंगा हम यह गरेवी के साथ में चावल को अश्ट में और प्या थोड़ा सां मिला है मिर्च अलग्स आप लेके खाना चाहते हैं तो खा सकतें यह लेखे लेग उसे तो मेरा फ्रेट है यह सकेंड लेग गुछ लोग का लेग होता है और कुस लोगों का सकैंड लेग यह एस तना बढ़ियां से पका हुआ हिए उसे जब से हम आये थे जब आये थे तो बनाना स्टार्ट किये थे और तब कि लगवा आदा घंटा तक इसको बहुत ही अच्छा से भूंजे थे भूंजने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी राड़े फिर उसको भूंजे फिर जाके रागवा एक घंटा में बनके इनका यह परियों से जबाएं यह यह पर आपको बताते हैं यहां आना पड़े गाई यह विसनु सिनेमा होल है सामने में पिक्टर पलेस के नाम से इसके सामने ही आपको यह बंगाली होटल मिल जाएगा मतन चावल और मुर्गा चावल खलाते हैं हैं लोग बोलते हैं कि यहां का चिकन काफी अच्छा होता है और सिर्क दो मैना पहले स्टाट किये अभी लगवाग बोल रहे थे कि 8-10 कि खिला देते हैं अभी के मौसम में तो काफी बढ़िया है इतना ज्यादा खिला रहे हैं जल्दी-जल्दी हम इस पड़ेट को खतम क नहीं नहीं वीडियो में तक क्रिए बाइबाइबाइब